है गाइज मैं सुमुदेगों फिर से बहुत बहुत सौफ करता हूँ आपका होटेल मैनेजमेंट हेल पर यूट्यूब चानल पर पर अपको सारी जिस डीटेल दे समझ में आ जाने बाली है एक्सवी होता क्या है कि एक क्या मिग कंणर निकाल याथ हर एक एक एर में एक अकैडमिक क्यलंडर निकाला जाता है जो भी IHM के student है जो भी अभी IHM के अंदर में अपने study को continue कर रहे हैं उन सभी को पता होगा कि academic calendar क्या होता है और जो लोग अभी aspirant हैं जो सारे student अभी admission लेने वाले हैं IHM के अंदर जो भी NCHM City से अफिलेटर इंस्टिटूट है वहाँ पर होटेल management में अपने admission को लेने जा रहे हो तो आप सभी को समझने में सोड़ा सा इसको मुश्किल होगा क्योंकि आप यह पहली बार देख रहे हो तो आपको बता दे कि यह जो academic calendar होता है इस academic calendar को NCHM City के तरफ से publish किया आता है NCHM City इसको release करती है इस calendar में क्या होता है पूरी date wise दिया गया होता है कि कौन से तारीक में आपकी classes start होने है कौन से मंत में कौन से date में आपका जो exam है वो conduct किया जाएगा कौन से date में कौन से मंत में आपका जो IT होना है industrial exposure training IT वो आपकी कब होने वाली है यह सब कुछ उस पूरे details से उस academic calendar में दी जाती है और जो यह academic calendar होता है इसी के base पे पूरा जो academic होता है IHM का वो जितने भी activities होते हैं इसी academic calendar के base पे की जाती है So to be very simple मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ पूरे details से कि वो कौन सा academic calendar है और क्या है तो यहाँ जो screen के ऊपर आप देख रहे हो यह है academic calendar 2021-22 मतलब 2021-22 का यह academic calendar आप यहाँ पर अगर ध्यान से देखोगे तो यह भी revised किया गया है यह मतलब इससे पहले भी एक बर यह calendar निकाला गया था लेकिन अभी इसको फिर से रिवाज़ करगे आज के date में यानि की 1 July 2021 यहाँ नीचे देख लोगे आज के date में इस academic calendar को launch किया गया है अब आपको यहाँ पर बता दे चले थोड़ा सा अगर ध्यान से समझोगे है ना बहुत जादे जल्दी यहाँ पर नहीं करना है समझने में थोड़ा सा ध्यान से समझ लो पॉइंट आपको सवरे चीज़ के लड़ हो जाने वाला है यहाँ पर यह जो नेस्टरल काउंसल फॉर होटेल मैनेजमेंट एडिकेटरिंग टेकनलोजी होता है एंसे एचम सिटी उसके तरफ से यह कैलेंडर निकाला जाता है आप यह स्क्रिंट पर देख सकते हो अब उन सबी के प्रिंजिपल के पास इस नोटिस को सेंड किया जाता है यह कैलेंडर आज मेरे पास सामके साड़े पांच बज़े तक मेरे पास यह कैलेंडर आ चुगा था लेकिन फिर भी मैंने इसको थोड़ा सा और वेरिफाई किया क्या कैसे समझने के बाद फिर मैं इसको वीडियो कर रहा हूँ, अभी आपको बता दे चले कि अब इससे कैसे किलेड होता है कि हमारा जो एक्जाम है NCHMCT JW 2021 वो अगस्त में होगा तो आप यहाँ पर ध्यान से देखोए कि उपर में First Year Semester 1 दिया गया यहाँ पर मैं इसको हाइलेट करके आपको दिखाएता हूँ यहाँ पर जो इसकी Teaching जो स्टार्ट होनी है आप देख लोगी सेड्यूल में यहाँ पर Teaching है, में Term Examination है फिर से Teaching है, Winter Break है, फिर से Teaching है और Practical and Term Examination है यह पूरे आपका एक सेमेस्टर जो सेमेस्टर 1 है, उसका पूरा सेड्यूल यहाँ पर दिया गया है तो जो Teaching आपके स्टार्ट होने है, जो भी आपके Commencement of Classes होते है जो भी आपका Teaching स्टार्ट होगा, वो 15.09.2021 से लेकर के 12.11.2021 तक होना है टोटल आठ सब्ता आपका जो Teaching है, वो चलने वाला है अब यहाँ पर 15.09 मतलब 15.09 से आपके जो Classes है, जो आपकी Teaching होनी है, वो स्टार्ट हो जानी है तो 15.09 से आपका जो यह Classes है, तभी स्टार्ट हो पाएगा, तभी यह पॉसिवल है जब आपका एग्जाम अगस्त के 1st week में हो जाए, अगर आपका अगस्त के 1st week में होता है उसके बाद फिर Counseling Process होता है, आप सब भी को नहीं पता तो आप लोगों को बता दूँ, काफी सा रस्टार्ट को यहाँ पता ही होगा के NCHM CT JW मैड मिशन लेने के लिए, NCHM CT JW करा करने के बाद पुड़ा एक Counseling Process होता है यह Counseling Process नॉर्मली जो है वो टोटल 3 राउंड में होता है, 1st round, 2nd round and final 3rd round जिसको sport round भी बोलते है लेकिन अभी COVID की वज़ा से last year जो है, वो सिर्फ 2 round में इसको किया गया था 1st round और 2nd round, 2nd round को sport round बोला गया था, अभी पिछले साथ तो अभी इस वार भी date काफी extend हो रहे हैं, तो इस वार भी chances है कि जो आपका Counseling Process है, वो 2 round में ही खतम कर दिया जाएगा इस में क्या होता है कि आपका जो time होता है, वो कम लगता है, normal counseling में क्या होता है एक मेना डेर मेना ऐसा लग जाता है, लेकिन अगर आपका 2 round में counseling होता है तो उससे 1 ऐस सभता है होना है कब उनका ब्रेक है कब कैसे उनकी प्रैक्टिकल होना है अंटरम एक्जाम कब है तो वो लोग समझ जाएंगे में आज के इस वीडियो में जो भी एस्पिरेंट्स है जिनको भी अड्मिस्न लेना है जो भी न्सी एचम सी टेटी डेवली लिखने वाले हैं उन सबी के लिए आज का ये वीडियो बेसिकली होने वाला है और बांकि सारे जो भी स्टूरेंट हैं जो आईचम में अपने स्टुडी को कंटिन्यू कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बस एक यह अपडेट रहेगा कि हाँ आपको बताते चले कि यह मेरे तरफ से क्रेट नहीं किया ग आईचम के टच में हूं तो यहाँ पर मेरे पास आ जाता है और कुछ बच्चे अभी ऐसे होंगे कुछ इस्टूरंस को अभी यह उन सभी तक भी मिल गया हुआ क्योंकि यह कॉलेज वाले ने भी अपने अपने ग्रूप में डाल दिया है जितने भी आईचम हैं और यह जो कि आप इस फाइल को इस एकेडमी कैलेंडर को डाउनलोड कर सकते हो उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक करें मैक्सम शेर करें सब इस्टूरंस के पास अगर अभी तक आपने हमें इस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है आप आप इस्टाग्राम पे फॉलो करें क्योंकि वहाँ पे भी सारी अपडेट्स जो है वो पोस्ट होती रहती है तो वहाँ से भी आपको जितने भी अपडेट्स है वो मिलते रहने वाले हैं इस वीडियो के अंदर अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया है तो फिल आने वाले सारी इंपडेट्स अपको मिलती रहें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद